अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, आज हम English ग्रामर पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आप अपनी बुक देख लिए। आपकी बुक का नाम है English ग्रामर एंड कंपोजिशन, ठीक है। क्लास थर्ड की आपकी English ग्रामर की बुक है। तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम अपना कोई जो पढ़ाने जा रहे हैं उससे पहले आपको हम पी टू का सिलेबस बता देते हैं कि सिलेबस क्या है। तो सबसे पहले आप इसका कंटेंट ओपन कर लिए स्टूडेंट्स, और यहाँ पर देखिए हमने पी टू का सिलेबस ऑलरेडी मार्क कर रखा है, तो आप भी इसे मार्क कर लीजिए। जैसे कि हमने यहाँ पर देखिए मार्क कर रखा है चैप्टर नंबर 16, 17 एंड 18। ये तीन चैप्टर हमने यहाँ पर टिक लगा रखे हैं जो कि आपके पी ए टू में आएंगे, ठीक है। क्या ये तीन चैप्टर हमने यहाँ पर टिक लगा रखे हैं जो आपके पी ए टू में आपको तैयार करना है। इसमें ये पार्ट नंबर 5 में स्टार्ट होगा, ठीक है। ये पार्ट, पार्ट नंबर 5 में तीनों ही चैप्टर हमारे पार्ट नंबर 5 में होंगे। तो यहाँ पर ये जो तीनों चैप्टर हैं ये, ये हमारे किस में आएगा बच्चों, ये पार्ट नंबर 5 में आएगा, ठीक है। पार्ट नंबर 5, इससे पहले हमारा पार्ट नंबर 4 कंप्लीट हुआ था, अब ये वाला किस में होगा, पार्ट नंबर 5 में। ये तीनों चैप्टर नंबर 16, 17, 18 तीनों ही पार्ट 5 में करना है हमें। तो चैप्टर नंबर 16 पहले स्टार्ट करते हैं, पेज नंबर 30 पर है ये, ठीक है। पेज नंबर 30 ओपन कर लिए सबसे पहले आप, पेज नंबर 30, पेज नंबर देखिए हमने यहाँ पर 30 ओपन कर लिया है, आप भी ओपन कर लिए। और यहाँ पर आ जाइए, चैप्टर का नाम है हमारा use of was were. Was were का प्रयोग इस्तेमाल करना सीखना है। तो देखिए यहाँ पर हमने ऑलरेडी पार्ट नंबर 5 लिख रखा है, आपको भी क्या करना है, पार्ट नंबर 5 लिख देना है। क्या करना है आपको, यहाँ पर अपनी बुक पर पार्ट नंबर 5 लिख देना है, क्योंकि ये हमारा पार्ट नंबर 5 में है, ठीक है। ये हमारा पार्ट नंबर 5 में है। चैप्टर नंबर 16 किस में है, पार्ट नंबर 5 में। यहाँ पर पार्ट नंबर 5 और यहाँ पर आपको डेट लिखनी है किस दिन की, जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उस दिन की यहाँ पर आपको तारीख लिख देनी है। मतलब जब पार्ट 5 अपलोड हो तब की यहाँ पर डेट लिख दिएगा। चैप्टर में हमें करना है क्या है, वॉज और वर का इस्तेमाल करना है कि वॉज और वर कहाँ पर कैसे इस्तेमाल होता है, ठीक है। चलिए सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस। अफर्मेटिव सेंटेंस यानी साधारण वाक्य। साधारण वाक्य जो होते हैं, नॉर्मल जो हमारे सेंटेंस होते हैं, स-, हमारे जो नॉर्मल सेंटेंसेस होते हैं उसे हम कहते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। मतलब सीधे सीधे सें-, सेंटेंस होते हैं, ना ही उसमें कोई सवाल पूछ रहा है, ठीक है, ना ही उसमें कोई not word का यूज़ होता है, मतलब नहीं नहीं करता, मतलब नेगेटिव वर्ड नहीं होते जिसमें, ठीक है, तो उन्हें हम कहते हैं अफर्मेटिव सेंटेंस। जैसे मनु एक साहसी महिला थी, तो हम कहेंगे Manu was a bold lady. हम विद्यालय के लिए तैयार थे, we were ready for school, ठीक है। इस तरह से हम सिंपल वर्ड कह रहे हैं। अगर हम यहाँ पर कहते हैं हम विद्यालय के लिए तैयार नहीं थे, तो ये जो नहीं आया ना, नहीं से वर्ड बन गया नेगेटिव, उल्टा हो गया। हमने कहा तैयार थे, कोई कह रहा नहीं थे, तो उल्टा हो गया ना, बिल्कुल मायने दोनों बदल गए। हमने कहा हम वहाँ जाएंगे, कोई कह रहा हम वहाँ नहीं जाएंगे, तो उल्टा हो गया, बिल्कुल ही शब्द अ-, ब-, आगे पीछे हो गए, उल-, ऊपर। जैसे हमने कहा जाएंगे, वो कह रहे नहीं जाएंगे, तो बिल्कुल ही अपोजिट हो गया, उसे हम कहते हैं नेगेटिव। मगर ये हमारे सिंपल सिंपल हैं, सीधे सीधे साधारण जिसे हम कहते हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं, अफर्मेटिव सेंटेंसेज।
पता कैसे चलेगा कि हैं सेंटेंसेज हैं, यहाँ पर पहचान करेंगे हम था, थे, थी थी में से कोई भी शब्द होता है लास्ट में, जैसे थी, था, थे, तो हमें पता चल गया कि हमारे ये सेंटेंस क्या है, यहाँ पर वॉज और वर का इस्तेमाल होगा। हमें पता चलेगा कि वॉज और वर का इस्तेमाल करना है तो कैसे पता चलेगा, लास्ट में देखेंगे था, थी, थे, थी, ठीक है, इस तरह से लास्ट में ख़त्म होगा। फिर यहाँ पर ऐसे ही एक वचनकर्ता के साथ था, थी आता है और बहुवचन के साथ थी, थे। मैंने मैंने कहा अगर आपसे कि वहाँ पर पांच लड़के था तो वो गलत हो गया ना, या वहाँ पर पांच लड़की थी, थी नहीं होगा, वहाँ पर पांच लड़कियाँ थीं, या वहाँ पर पांच लड़के था नहीं होगा, कहेंगे हम पांच लड़के थे। तो थे और थी के लिए वर यूज़ होता है, था और थी के लिए वॉज, यानी सिंगुलर के सिंगुलर सिंगुलर जो वर्ड होते हैं हमारे उसके लिए हमारे क्या होते हैं, सिंगुलर के लिए हमारे वॉज होता है और प्लूरल के लिए हमारे वर यूज़ होता है, ठीक है। खूब सारी चीज़ों के लिए वर और कम चीज़ों के लिए एक चीज़ के लिए वॉज। चलिए अब यहाँ पर देखिए ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, हमारी एक्सरसाइज है यहाँ पर, इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। पहला है वह हमारे मेहमान थे, वह हमारे मेहमान थे। इसमें क्या करना है, सिंपल सा वॉज वर का इस्तेमाल करना है। यानी देखो वहमान मेहमान थे, थे मतलब ज़्यादा हो गए, ज़्यादा लोगों की बात कर रहे हैं, तो हम लिखेंगे वह, वह मतलब दे वर। अब यहाँ पर वर आएगा, they were, W E R E, they were our guest, वो हमारे मेहमान थे। They were our guest, was our guest नहीं होगा। अगर वह वॉज होता तो इसका मतलब वो वह हमारे हमारे मेहमान थे की जगह मेहमान था, वह हमारा मेहमान था, तो हमारा भी हट जाता। तो यहाँ होता वह दे वर आर गेस्ट, वह हमारे मेहमान था, यह हमारा मेहमान था, हमारे नहीं होगा ना, चेंज हो जाते हैं वर्ड। तो दे वर आर गेस्ट. सेकंड है चौकीदार गली में था, चौकीदार गली में था, तो था मतलब एक आदमी की बात हो रही है, तो यानी चौकीदार कहते हैं हम वॉचमैन, तो हम लिखेंगे watchman was in the street, were in the street नहीं। अगर मैं वर कहता, वर मतलब बहुत सारे, watchman was was in the street, चौकीदार स्ट्रीट में था, गली में था, स्ट्रीट कहते हैं गली को। तीसरा है वैभव शयन कक्ष में था, शयन कक्ष कहते हैं क्लासरूम, तो हम लिखेंगे Vaibhav was in the bedroom, sorry शयन कक्ष कहते हैं हम बेडरूम, तो हम लिखेंगे Vaibhav was in the bedroom, ठीक है। हम कल आपके साथ थे, हम कल आपके साथ थे, यानी हम हम ज़्यादा की बात कर रहे हैं, तो यस्टरडे, यस्टरडे मतलब कल, yesterday we were with you, कल हम आपके साथ थे, yesterday we were with you, कल हम आपके साथ थे, या हम कल आपके साथ थे, we were with you yesterday, या yesterday we were with you, ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। लास्ट में क्या करना है, लास्ट में हमारा सेंटेंस पूरा होता है तो हम फुल स्टॉप लगाते हैं, ठीक है, फुल स्टॉप लगाते हैं। यहाँ पर रीता और नीता कक्षा में थी, यानी रीता और नीता दोनों ही क्या थी, क्लास में थी, तो हम लिखेंगे Rita and Neeta were in the classroom, ठीक है, Rita and Neeta were in the classroom, was in the classroom नहीं, Rita and Neeta was in the classroom नहीं, रीता एंड नीता दो हो गए ना, तो हम क्या कहेंगे Rita and Neeta were in the classroom, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमारा नेगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य। क्या? नकारात्मक वाक्य, ठीक है, जो नेगेटिव सेंटेंस हो, ना ना नहीं नहीं नहीं, इस वाले लफ्ज़ का इस्तेमाल हो जिसमें, ठीक है। हम उस समय घर पर नहीं थे, यानी हम उस समय घर पर नहीं थे, नहीं आ गया मतलब नेगेटिव सेंटेंस हो गया। मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, मैं वहाँ गया था, तुम वहाँ नहीं जाओगे, ठीक है। इस तरह से हम जो नहीं नहीं वर्ड आते हैं उसमें हमारा नॉट वर्ड आ जाता है बस। हम उस समय घर पर नहीं थे, we were not at home at that time, we were not home at that, we were not at home at that time, हम उस समय घर पर नहीं थे। वह देशभक्त सैनिक नहीं थे, वे they were not patriot soldier, patriot कहते हैं देशभक्त, पैट्रियट सोल्जर्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखा है नहीं के लिए वॉज वर के बाद नॉट का प्रयोग होता है, जैसे हमने वर के बाद नॉट, वर के बाद नॉट, वॉज के बाद नॉट, इस तरह से। अब एक्सरसाइज पर ये नेक्स्ट यहाँ पर पेज नंबर थर्टी वन पे है, नीचे देखेंगे आपका पेज नंबर थर्टी वन है ये, पेज नंबर थर्टी वन टॉप पर देखिए, ऊपर आ जाइए। अब ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसे हमें इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। वह निर्दोष नहीं थे, मतलब अब थे की बात आ रही है और वह मतलब ज़्यादा की बात आ रही है और थे मतलब पास की बात आ रही है, यानी वॉज या वर में से कुछ लिखेंगे। अब वॉज लिखेंगे तो यानी एक इंसान के लिए, मगर वहाँ पर थे की बात आ रही है यानी ज़्यादा लोग होंगे, ठीक है। अगर मैं कहता एक आदमी के लिए तो मैं कहता वो वह निर्दोष नहीं था, यहाँ हम कह रहे हैं वह निर्दोष नहीं थे मतलब ज़्यादा लोग हैं, तो हम कहेंगे दे वर इनोसेंट, सॉरी नहीं थे है तो यहाँ आएगा दे वर नॉट इनोसेंट। यहाँ पर आप नॉट और लिख लीजिएगा इसके साथ बीच में, ठीक है, दे वर नॉट इनोसेंट, आपको ये और लिख लेना है, ठीक है, नॉट और इसके अंदर इंक्लूड कर देना है। सेकंड क्या है इसका, दूसरा क्या है, मैं थका नहीं हुआ नहीं था, आई वॉज नॉट टायर्ड, मैं थका हुआ नहीं था। आकाश साफ नहीं था, she the sky was not clear, क्या आकाश, आकाश साफ नहीं था, the sky was not clear. पक्षी घोंसले में नहीं है, birds were not in the nest. अब मैंने वर क्यों लिखा बच्चों, क्योंकि पक्षी यहाँ, पक्षी जो है ज़्यादा होंगे ना, द बर्ड्स, पक्षी, पक्षी जो है हमारी प्लूरल फॉर्म है, ठीक है, एक से ज़्यादा के लिए हम कहते हैं birds, birds were not in the nest. Birds में जो है बर्ड नहीं कहूँगा, birds were not in the nest. उसकी कमीज़ नई, नई नहीं थी, वो कमीज़ कहते हैं शर्ट को, his shirt was not new, ठीक है। ये क्या होगा हमारे, इसके हिंदी से हमने इंग्लिश में ट्रांसलेशन कर दिया। यहाँ पर ये इनोसेंट यानी निर्दोष, थका हुआ यानी टायर्ड, साफ मतलब क्लियर, मायने बताएँ कुछ जो आपको ना पता हो तो इसमें से देख लिए, तीन बताएँ। अब आया हमारा इंटरोगेटिव सेंटेंस, प्रश्नवाचक वाक्य। प्रश्नवाचक वाक्य जब हम यूज़ करते हैं जब उसमें हम सवाल पूछ रहे होते हैं, क्या तुम वहाँ जाओगे, क्या तुम्हारे पास ये है, क्या तुम वहाँ गए थे? कैसे, कब, कहाँ, कहाँ गए थे, कब आए, कब जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, इस तरह से हम क्या करते हैं, सवाल पूछते हैं। तो अब यहाँ पर सेंटेंस दिए आपको, जितने भी हमारे सवाल वाले सेंटेंस होते हैं, उस सेंटेंस होते हैं, उन्हें हम कहते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंस। जैसे क्या वह आपका पड़ोसी है, वॉज ही योर नेबर, क्या वो आपका पड़ोसी है, वॉज ही योर नेबर, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। उसके हाथ में क्या था, तो आप कहेंगे what was there in his hand, तो यहाँ पर क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे, ठीक है, फुल स्टॉप, मतलब क्वेश्चन मार्क इन्होंने लगाया नहीं है, मिसप्रिंट है यहाँ पर। आपका क्या होगा, यहाँ पर आप भी क्वेश्चन मार्क लगा देंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए नेक्स्ट, यहाँ पर देखिए नीचे एक्सरसाइज देखिए, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, ये तो आप खुद ही रीड कर लीजिएगा इसमें क्या है, ठीक है, ये सब कुछ नहीं है, ज़्यादा आसान है, ये तो बहुत आसान है, बस इसमें रीडिंग करनी है आपको। जो चीज़ ये समझा रहे हैं हम बता चुके हैं आपको, इसलिए इसे हम नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। ये कौन सा स्टेशन था, हमें इसे इंग्लिश में लिखना है, तो हम लिखेंगे विच स्टेशन वॉज दिस, ये कौन सा स्टेशन था, which station was this, question mark. फिर कल आपके साथ कौन था, yesterday who was with you, क्या yesterday who was with you. वह शीला के घर पर क्यों थी, why question mark she was at Sheila's home, क्या why she was at Sheila's home, Sheila's home मतलब शीला के घर, शीलाज कॉमा एस लगा दूंगा ना मैं, अगर मैं कहूँगा ऐसे करके कहीं लिख दूं, ऐसे करके रवीज, ऐसे करके कॉमा एस यानी रवि का, ठीक है, तो ये किसी कुछ भी लिख दूं उसके आगे ऐसे लिख दूं यानी उसका। क्या सरदार पटेल महापुरुष थे, तो हम लिखेंगे what was Sardar Patel great man, great man मतलब महापुरुष। सबके आगे यहाँ पर मैंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। भारत के प्रधान, प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, तो हम लिखेंगे who was first prime minister of India, question mark, ठीक है। Why she was at Sheila's home, ये वाला आप सही से कर लीजिएगा, ठीक है, देख लिए इसे आप, इसे आप अपनी बुक कॉपी में, इसमें बुक में उतार लिए। फिर नेक्स्ट पेज ओपन कर लिए, नेक्स्ट पेज हमारा पेज नंबर थर्टी टू है, उसे ओपन कर लिए। पेज नंबर थर्टी टू पे हमारा है chapter number seventeen, use of will be shall be. क्या करना है हमें इसमें, विल बी और शैल बी का इस्तेमाल करना है, ठीक है, विल बी और शैल बी का इस्तेमाल करना है कि विल बी और शैल बी हम कहाँ पर बोलते हैं। तो इसकी एक्सरसाइज देखिए पहले आप, पहले आप इसकी डेफिनेशन देख लीजिए, थोड़ा बहुत यहाँ पर एग्जाम्पल एग्जाम्पल दिए, बस वही पढ़ेंगे। विल बी और शैल बी का प्रयोग सीखना है हमें इसमें। यहाँ पर देखिए, दीपक अभियंता होगा, Deepak will be an engineer. वह घर पर होगी, she will be at home. मैं आपके साथ होऊंगा, I shall be with you. हम दो बजे वहाँ होंगे, we shall be there at two clock. अब देखो कुछ जगह शैल बी लिखा है, कुछ जगह लिखा है विल बी। तो विल बी और शैल बी हमें कैसे, कैसे पता चलेगा कि विल बी लिखना है या शैल बी लिखना है? अगर मैं कहूँगा ना आई विल बी देयर, मतलब मैं वहाँ होऊंगा, आई शैल बी देयर, मैं वहाँ होऊंगा, तो हम क्या लिखेंगे, शैल बी लिखेंगे, विल बी लिखेंगे?
तो ये जो शैल बी और will be का जो पता चलेगा हमें कि शैल बी लिखना है, will be लिखना है, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा कि हमारी सिंगुलर फॉर्म है या प्लूरल फॉर्म है, ठीक है। मतलब will be shall be हम कैसे यूज़ करेंगे ये अभी बता देते हैं आपको। जैसे कि हम अपने एक से ज़्यादा के लिए, यहाँ पर लिखा है देखिए, यहाँ पर देखिए आई और वी के साथ हमेशा अपने लिए, क्या आई और वी के साथ, सिंगुलर फॉर्म प्लूरल फॉर्म नहीं है। मतलब यहाँ पर यह है सिंपल सी अगर बात करें, जैसे हम कहें आई और वी है उसके साथ हम शैल बी लिखते हैं, आई और वी जब भी आता है तो उसके साथ हम शैल बी लिखते हैं। अगर यहाँ पर आए अन्य सभी कर्ताओं जैसे he, she, it, the boy, the girl, you, they, इस सब के साथ will be होगा। The boy will be, he will be, she will be, it will be, the girl will be, you will be, they will be, सबके साथ will be आएगा। मगर अगर मैं इसकी बात करूं I will be तो I will will be नहीं होगा, आई शैल बी होगा। अगर मैं बात करूं we will be तो we will be नहीं होगा, we shall be होगा। हमेशा आई और वी के साथ शैल बी का इस्तेमाल होता है। बाकी कोई सा भी ही शी, जैसे he, she, it, the boy, the girl, you, they, इन सब के साथ will be का इस्तेमाल होता है, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम क्वेश्चन आंसर करते हैं। यहाँ पर हमारे क्वेश्चन हैं, क्या है, एक्सरसाइज है हमारी ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसे हमें इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। पहला है पशु खेत में होंगे, मतलब bird will be at farm. खेत कहते हैं फार्म को, मतलब फार्म कहते हैं खेत को, कुछ भी कह लो, ठीक है। पशु खे, पशु खेत में होंगे, bird will be at farm. हम डाकघर में होंगे, we shall be in the post office. देखो अब मैंने शैल बी लिखा है क्योंकि यहाँ पर हम बात करी है, हम मतलब वी, तो वी के साथ मैंने क्या बताया था, will be नहीं आएगा, वी के साथ हमेशा शैल बी आएगा। थर्ड है यहाँ पर आप अनुपस्थित होंगे, मतलब एब्सेंट होंगे, एब्सेंट कहते हैं, उपस्थित मतलब प्रेजेंट, एब्सेंट हो गया हमारा अनुपस्थित। तो आप अनुपस्थित होंगे, आप मतलब यू, तो यू के साथ तो हम शैल बी यूज़ करेंगे नहीं, खाली किसके साथ करेंगे, वी और आई के साथ। तो यहाँ लिखेंगे you will be absent, आप एब्सेंट होंगे, आप अनुपस्थित होंगे, ठीक है। उसके बाद फोर्थ है मेहमान बैठक में होंगे। बैठक को हमें पता है जो हमारा बैठक होता है जहाँ पर हम मेहमान को बैठाते हैं, जिसे हम कहते हैं ड्राइंग रूम। तो हम लिखेंगे यहाँ पर guest will be in drawing room. अब मैंने will be लिखा, शैल बी नहीं लिखा, क्योंकि गेस्ट हमारे क्या हैं, दूसरे लोग हो गए। गेस्ट जो है आई नहीं हुआ ना वी हुआ, आई और वी के साथ हमारा सिर्फ शैल बी आएगा। तो हम यहाँ लिखेंगे guest will be in the drawing room, ठीक है। अब ये लिखने के बाद नीचे आइए नेगेटिव सेंटेंस। अब इसी में अगर मैं नेगेटिव सेंटेंस की बात करूं कि जैसे पशु खेत में नहीं होंगे, मैंने कहा पशु खेत में होंगे, मैं कहूँ पशु खेत में नहीं होंगे, ठीक है, पशु खेत में नहीं होंगे, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमारा हो गया। और एक मिनट, यहाँ पर हमारा बर्ड्स लिख दिया हमने, यहाँ पर बच्चों एनिमल होगा, पशु हम जानवरों को कहते हैं, चिड़ियों को नहीं कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिख दिए एनिमल, ये आपका हो जाएगा एनिमल, ठीक है, ये हो गया animal. Animal will be at farm, जानवर होते हैं ना, पशु कहते हैं जानवरों को। अब नेक्स्ट आया है हमारा यहाँ पर नेगेटिव सेंटेंस, जिसमें हम नहीं का प्रयोग कर देते हैं। हम कहते हैं जैसे यहाँ पर हम डाकघर में होंगे, तो अगर मैं कहूँ हम डाकघर में नहीं होंगे तो not use होता है उसके लिए, ठीक है। यहाँ पर लिखा है वह सैनिक नहीं होंगे, यानी they will not be soldier.
अब बी और विल इन दोनों के बीच में आता है शेल या बी, इन दोनों के बीच में आता है नॉट. ये ऐसे नहीं लिखेंगे हम कि they will, they will be not soldier, नहीं, they will not be soldier. आप समय पर वहाँ नहीं होंगे, you will not be there on time, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट पेज पर इसकी एक्सरसाइज कर लेते हैं इससे रिलेटेड। पहली है हमारे यहाँ पर एक्सरसाइज हेडिंग देखिए, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसे हमें इंग्लिश में लिखना है। पहला है आप भूखे नहीं होंगे, मतलब you will not be hungry, आप भूखे नहीं होंगे, you will not be hungry. फिर सेकंड है मैं स्कूल में नहीं हूँगा, I shall not be school. अब देखो I will नहीं लिखा मैंने यहाँ पर, क्योंकि मैंने यहाँ पर मैं की आवाज़ आई, मैं मतलब आई, आई जब भी हम लिखते हैं या वी लिखते हैं तो हम यहाँ पर शैल लगा, लगा देते हैं विल की जगह, तो हम लिखेंगे I shall not be in school. Third है वह दुकानदार नहीं हो, नहीं होंगे, फिर हम लिखेंगे they will not be shopkeeper, ठीक है, दुकानदार। फिर कल रविवार नहीं होगा, tomorrow will not be Sunday, tomorrow will not be Sunday. कल दुकानें बंद नहीं रहेंगी, अब नहीं आया ना तो हर जगह नहीं नहीं आ रहा है, इसलिए मैं not use कर रहा हूँ। तो हम लिखेंगे tomorrow shop will be, shop will not, यहाँ पर हमारा नॉट और लिख दिए बच्चों, shop will not be close, tomorrow shop will not be closed, close मतलब बंद, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमारी एक्सरसाइज हो गई। अब नेक्स्ट पे आइए इंटेरोगेटिव सेंटेंस। जैसे मैंने बताया था इंटेरोगेटिव होते हैं हमारे सवाल पूछने वाले सेंटेंस। तो ऐसे इंटेरोगेटिव सेंटेंस जिसमें हम will be shall be का इस्तेमाल करते हैं, हम तो कैसे करेंगे। तो यहाँ लिखा है क्या रश्मि प्रसन्न होगी, मतलब क्या रश्मि खुश होगी, तो हम लिखेंगे विल रश्मि बी हैप्पी। यहाँ पर क्वेश्चन मार्क आएगा क्योंकि हम सवाल पूछ रहे हैं। तो अब यहाँ है आप कल कहाँ होंगे, तो हम लिखेंगे where will you be tomorrow. कल उसके साथ कौन होगा, who will be with him tomorrow, सब में क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आ जाइए इसकी एक्सरसाइजेस पर। एक्सरसाइजेस पर देखिए हमने यहाँ पर कल रखा है ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, इसे हिंदी में, हिंदी में है, इंग्लिश में करना है। पहला है यहाँ पर वहाँ कितने छात्र होंगे, how many students will be there, क्या how many students will be there, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा दिएगा, ठीक है। उसके साथ कौन होगा, क्या उसके साथ कौन होगा, अब उसके साथ कौन होगा हमें बताना है, यानी who will with him, who will with him, क्या है ये क्वेश्चन मार्क वाले हैं। तो यहाँ पर बच्चों will be आएगा, यहाँ पर be, who will be with him, who will be with him. क्या आप बलवान होंगे, will you be strong, क्या आप बलवान होंगे, क्या आप ताकतवर होंगे, will you be strong, ठीक है, क्वेश्चन मार्क। उसके बाद हम उनके साथ क्यों होंगे, why will be, why will be, sorry why we will be with them, हम उनके साथ क्यों होंगे, why we will be with them, ठीक है, यहाँ पर फिर क्वेश्चन मार्क। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर मतलब इसका पांचवा है, क्या वह अभिनेत्री हैं, अभिनेत्री या अभिनेता, अभिनेता कहते हैं एक्टर, अभिनेत्री यानी औरत जो होती है यानी एक्ट्रेस।
तो यहाँ पर क्या वह अभिनेत्री होंगी, यानी होंगी की बात कर रहे हैं, अभी पता नहीं है, पास की बात, फुल फ्यूचर की बात कर रहे हैं, तो फ्यूचर में ही तो हम will shall use करते हैं। तो क्या वह अभिनेत्री होंगी, will she be, क्या यहाँ पर ये लिखा है she will be, will she be actress, क्या वो एक्ट्रेस होंगी, will she be actress, क्या वो एक्ट्रेस होंगी, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन मार्क, ठीक है स्टूडेंट्स। फिर नेक्स्ट पे आइए पेज नंबर थर्टी फोर पर, ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई हमारी। पेज नंबर थर्टी फोर पर देखिए, page number thirty four, chapter number eighteen, use of has, have और हैड। हैज़, हैव और हैड का इस्तेमाल सीखना है। ये भी हमारा क्या है, पार्ट नंबर फाइव है, इस पर भी पार्ट नंबर फाइव लिखना है। ये तीनों चैप्टर जो मैंने अभी पढ़ाए हैं सिक्सटीन, सेवनटीन और जो आठवां पढ़ा, अठारहवां पढ़ा रहा हूँ, ये तीनों ही हमारा पार्ट नंबर आठ में, पाँच में है, पाँच नंबर पाँच में, ठीक है। और यहाँ पर आपको डेट लिखनी है, डेट किस दिन की, जिस दिन ये वीडियो यूट्यूब पर अपलोड होगी उस दिन की। चलिए अब देखिए, पहला देखिए यहाँ पर कुछ एफर्मेटिव सेंटेंस हैं, फिर इसमें भी नेगेटिव सेंटेंस हैं, फिर इसके भी इंटरोगेटिव सेंटेंस हैं। तो एफर्मेटिव सेंटेंस हमारे साधारण जो वाक्य होते हैं उसमें हम कैसे हैज़ हैव लिख, हैज़ हैव हैड लगाते हैं। इसके पास टेलीविज़न है, ही हैज़ अ टेलीविज़न। लड़कियों के पास चूड़ियाँ हैं, द गर्ल्स हैव बैंगल्स. मेरे पास दस रुपये हैं, आई हैव टेन रुपीज़. हमारे पास काफ़ी धन था, वी हैड इनफ मनी. अब आपको यहाँ पर कुछ देख के समझ में नहीं आया होगा, तो यहाँ पर देखिए इसके पहले नियम पढ़ लिए। ही, she, it ये सिंगुलर नाउन है, इस यानी एक वचन संज्ञाएँ हैं, तो एक वचन संज्ञाओं के साथ हैज़ का प्रयोग होता है। जब एक इंसान की एक नाउन की बात करूंगा तो एक नाउन के साथ हमेशा हैज़ लगाएंगे। I, we, you, they plural noun है। आई, वी, यू, दे ये हमेशा जो है प्लूरल नाउन होते हैं। आई हमारा प्लूरल नाउन कहलाता है, तो इसलिए बहुवचन संज्ञाओं के साथ हमेशा हम हैव लिखते हैं। यानी अगर मैं लिखूं आई है, आई तो आई हैज़ नहीं लिखूंगा, we has नहीं लिखूंगा, you has नहीं लिखूंगा, दे हैज़ नहीं लिखूंगा। हमेशा आई, वी, यू, दे के साथ हमेशा हमारा हैव आता है। पास्ट टेंस जो निकल चुका है, भूतकाल जिसे कहते हैं, उसमें हम हमेशा हैड लगाते हैं। जैसे ये लिखा है हमारे पास काफ़ी धन था, यानी पुराने ज़माने की बात कर रहे हैं, पिछले ज़माने की जो टाइम निकल चुका है, तो था आया, यानी हम हैज़ नहीं लिखेंगे, ना ही हैव लिखेंगे, हम हैड लिखेंगे, यानी पास्ट की बात कर रहे हैं, पास्ट टेंस की, तो हम लिखेंगे we had enough enough money, हमारे पास काफ़ी धन था। अब इसकी एक्सरसाइज देखिए, पहले हमारी एफर्मेटिव सेंटेंस की एक्सरसाइज है, ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। आदमी के दो हाथ होते हैं, तो हम क्या लिखेंगे, आदमी। आदमी क्या है, आदमी क्या है, प्लूरल है या सिंगुलर, सिंगुलर है। तो आदमी क्या है, अगर हम आदमी की बात करें तो बच्चों हमें नहीं पता कौन सा आदमी, ठीक है, हमें पता है एक आदमी। आदमियों के दो हाथ होते हैं, अगर ये लिखते तो होता मैन हैव टू हैंड, हम लिखेंगे मैन हैज़ टू हैंड, आदमी के दो हाथ होते हैं, ठीक है, एक आदमी तो होगा, एक आदमी की तो बात कर रहे हैं हम। तुम्हारे भाई के पास मेरा कंघा है, अब यहाँ लिखेंगे हम your brother has my comb, योर ब्रदर यानी तुम्हारे भाई, तुम्हारे भाई मतलब तुम्हारा, तुम्हारे भाई के पास मेरा कंघा है, यानी एक इंसान से कह रहे हैं हम, एक इंसान से कह रहे हैं। अब देखो मेरा तो बात आई यहाँ पर, मगर मेरे, मेरा जो हमारा नाउन नहीं है यहाँ पर, फर्स्ट नाउन ये वाला हुआ, हमारा मेन नाउन ये वाला हुआ जिसके ऊपर बात हो रही है, ठीक है। तुम्हारे भाई के पास मेरा कंघा है, तो your brother has my comb. उस दुकानदार के पास अच्छे संतरे हैं, क्या अच्छे, सॉरी अच्छे संतरे थे, थे की बात आ गई, यानी ना हैज़ होगा ना हैव होगा, हैड होगा। तो यहाँ लिखेंगे that shopkeeper had good oranges. हमारे पास एक कार और दो स्कूटर हैं, हैं आया और हमारे आया यानी वी आया, वी के साथ क्या आता है, हैव आता है, तो हम लिखेंगे we have one car and two scooters, sorry two scooter. फिर इसके बाद फुल स्टॉप। फिर पांचवा है रवि के पिताजी के पास एक अंगूठी थी, है, रवि के पिताजी के पास एक अंगूठी है, यानी एक की बात कर रहे हैं यानी हैज़ होगा, तो लिखेंगे Ravi's father has a ring, Ravi's, Ravi's मतलब रवि के, Ravi's father has ring, has a ring, एक अंगूठी, ठीक है, यहाँ पर फुल स्टॉप। अब आया हमारा नेगेटिव सेंटेंसेस। नेगेटिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? जो नकारात्मक, नकारात्मक, नकारात्मक मतलब जो नकारात्मक मतलब जो नहीं होते, नहीं नहीं नहीं, इस वाले लफ्ज़ का इस्तेमाल होता जिसमें। आंचल के पास खिलौने नहीं हैं, आंचल हैज़ नॉट टॉयज़। हमारे पास वायुयान नहीं है, we had not aeroplanes, sorry नहीं थे। देखो अगर यहाँ पर नहीं है होता तो हम हैव लिखते क्योंकि वी की बात आ रही है हमारे, मगर यहाँ पर पास्ट की बात हो गई, थे की, थे की बात हो गई, थे, था, थी, तो इसमें हम हैड लिख देते हैं। हैज़ हॉट, हैज़ और हैव देखते ही नहीं है, डायरेक्ट हैड लिखते हैं। तो यहाँ पर लिखा है हमारे पास वायुयान नहीं थे, वी हैड नॉट एरोप्लेन्स, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर इसकी एक्सरसाइज दी हुई है, आपको ये करनी है। तो यहाँ पर देखिए पहले हिंदी में दिया है, इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है। उनका बगीचा नहीं है, दे हैव नो गार्डन। क्या उनका मतलब एक से ज़्यादा लोग हैं ना, तो दे हैव नो गार्डन्स। सप्ताह में आठ दिन होते हैं, मतलब हफ्ते में आठ दिन होते हैं, नहीं होते हैं, हफ्ते में आठ दिन नहीं होते हैं, तो इसका लिखेंगे week has not eight days. क्या? Week has not eight days, week में आठ दिन नहीं होते। अब मेरे पास समय नहीं है, now I have not time. I के साथ मैंने हैव क्यों लगाया? क्योंकि हैव आता है आई के साथ, वी के साथ भी। और नॉट क्यों लगाया? क्योंकि इन्होंने नहीं की बात की है, ठीक है। और नाउ मतलब अब। हमारे पास तेज़ चाकू नहीं था, वी सॉरी अब यहाँ पर हैव की जगह हैड आएगा क्योंकि था की बात हो गई, तो बिना कुछ देखे डायरेक्ट जल्दी से हमें क्या कर देना है, हैड लिख देना है। वैसे तो वी है, अब यहाँ पर वी है तो मैंने भी देखिए यहाँ पर हैव लिख दिया क्योंकि वी के साथ हैव आता है, मगर हैव नहीं आएगा, हमें ये चीज़ देखनी है। यहाँ पर था की बात हो गई यानी पास्ट की बात हो गई, तो हैड होगा। हैज़ हैव कुछ देखेंगे नहीं, डायरेक्ट हम हैड लिख देंगे, तो हम लिखेंगे we had not sharp knife, ठीक है। उसके बाद श्याम के भाई या बहन नहीं है, मतलब श्याम के भाई बहन नहीं है, तो हम लिखेंगे श्याम हैज़ नॉट ब्रदर और सिस्टर।
हैज़ इसलिए लगाया क्योंकि श्याम एक ही इंसान है, एक ही की बात कर रहे हैं। यहाँ पर हो गया हमारा श्याम हैज़ not brother और सिस्टर। उसके बाद आते हैं हमारे लास्ट इंटेरोगेटिव सेंटेंस जिसमें हम सवाल पूछते हों और ऐसे सेंटेंस जिसमें हम सवाल पूछ रहे हों और हैज़ हैव का हैड का इस्तेमाल हो रहा हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, क्या उसका कोई नौकर है? हैज़ ही एनी सर्वेंट। उसके पास कितने रुपए हैं? How many rupees has he, how many rupees has he. अब इसकी एक्सरसाइज पे आते हैं डायरेक्ट ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश। तुम्हारे पास, तुम्हारे कितने भाई हैं? How many brother you have, you have, you आया तो मैं हैव लिखूंगा ना। उसके बाद हमारे पास धन कहाँ है? वेयर वी हैव मनी, ठीक है, हमारे मतलब वी आया और हैव आएगा वी के साथ, वेयर वी हैव मनी। राजीव के हाथ में क्या है? What has in Rajiv hands, क्या? What has in Rajiv hand, Rajiv hand, Rajiv के हाथ में व्हाट, सही है ना बच्चों, समझ में आ गया? राजीव के हाथ में क्या है? What has, क्या है? इन राजीव हैंड, राजीव के हाथ में, राजीव कॉमा एस है ना, राजीव के हाथ में। अब ये सेंटेंस जैसे my name is, मेरा नाम, ये तो सीधा सीधा है, हम कहेंगे what is your name, ये सीधा सीधा है। मैं अब कुछ सेंटेंस होते हैं वो ऐसे होते हैं कि आगे इंग्लिश में हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है कि हम पहले जो हमारे हिंदी में बाद में वर्ड आ रहे हैं वो पहले आ रहे हैं, ठीक है। जैसे उसके पास कितने रुपए हैं, how many rupees he has, कितने रुपए हैं उसके पास, तो इंग्लिश में आगे पीछे हो जाते हैं, तो ये मत सोचिएगा यहाँ पर हमने आगे पीछे कर दिया है what has in Rajiv hand, ठीक है। फिर यहाँ पर है फोर्थ, क्या लड़कों के पास हॉकियाँ हैं, यानी हॉकी है, तो हम लिखेंगे does boy had hockey, sorry हॉकियाँ थी, थी की बात आ रही है तो हैड लिखा हमने, does boys had hockey sticks. अब देखो हॉकियों की जगह मैं हॉकियों की जगह हॉकीज लिख सकता था, मगर हॉकी स्टिक्स कर दिया मैंने, स्टिक्स मैंने एस लगा दिया, यानी प्लूरल वैसे ही हो गया, ठीक है। सबके आगे फुल क्या लगाना है हमें, क्वेश्चन मार्क। फिर पांचवा है उसके पास मेरी कलम क्यों थी, why he has my pen, ठीक है, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन मार्क। अब ये एक्सरसाइज हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई, ठीक है स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर हमारा चैप्टर भी कंप्लीट हो गया, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, P A two course completed. यहाँ पर हमारा पी ए टू का कोर्स कंप्लीट हो गया, तो यहाँ पर आप लिख लिए P A two course completed, ठीक है, ये आपका पी ए टू का कोर्स कंप्लीट हो गया है, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ पर अपने लास्ट में, बुक के लास्ट में आपको क्या लिखना है, P A two course completed. आप सभी लोग अपनी बुक में यहाँ पर लास्ट में लिखेंगे P A two course completed. जल्दी से इसका सिलेबस दोबारा से समझिए। सबसे पहले चैप्टर नंबर 16 ओपन करिए और यहाँ देखिए चैप्टर नंबर 16 पेज नंबर 30 पर, पेज नंबर 30 पर, पेज नंबर 30 पर चैप्टर नंबर, यहाँ पर देखिए पेज नंबर 30 चैप्टर नंबर 16। मैंने जैसे कि बताया चैप्टर नंबर 16 आपका Part 5 में है, यहाँ पर पार्ट नंबर 5 लिख लिए। और डेट कौन सी लिखनी है, डेट तो हर पेज पे मतलब चैप्टर 16, चैप्टर 17, चैप्टर 18 तीनों की शुरुआत वाले पेज पे आपको डेट लिखनी होती है। और डेट तो आपको पता ही होगी, जिस दिन पार्ट ये वाला जो, जो पार्ट पढ़ा रहे हैं जिस दिन वो यूट्यूब पर आएगा उस दिन की डेट लिखनी होती है। तो पार्ट नंबर 5 हमारा चैप्टर 16 है। फिर ये सारी एक्सरसाइज करने के बाद चैप्टर 17 पे आए, ये भी हमारा पार्ट नंबर 5 में ही है। और यहाँ पर भी क्या करना है आपको, डेट लिखनी है किस दिन की, जब Part 5 अपलोड होगा, ठीक है। ये भी हमारा किस में है, पार्ट नंबर 5 में है, ये भी हमारा पार्ट नंबर 5 में है, ठीक है, चैप्टर नंबर 17 भी। उसके बाद चैप्टर नंबर 18 पढ़ा हमने, ये भी हमारा Part 5 में है। फिर चैप्टर नंबर 18 कंप्लीट होने के बाद लास्ट में हमने यहाँ पर लिख दिया पी ए टू कोर्स कंप्लीटेड, क्योंकि यही तीनों चैप्टर हमारे पी ए टू में आ रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आइए इसके कंटेंट पे जल्दी से, और यहाँ देखिए चैप्टर नंबर 16, 17, 18, ये तीनों चैप्टर हमारे कंप्लीट हो गए, यानी पी ए टू का पार्ट नंबर 5 भी कंप्लीट हो गया, जो आपका पी ए टू का सिलेबस है। क्या आ रहा है पी ए टू में आपके, चैप्टर नंबर 16 आ रहा है, चैप्टर नंबर 17 आ रहा है, चैप्टर नंबर 18 आ रहा है। हमने ये सिखा दिया वॉज वर का यूज़ करना, विल बी शैल बी का यूज़ करना, हैज़ हैव और हैड का इस्तेमाल करना, तीनों सिखा दिया है। तीनों जो आपका पी ए टू में आ रहा था वो कंप्लीट हो गया। तो आपका यहाँ पर सिलेबस कंप्लीट हो गया पी ए टू का। Okay students, so thank you very much. अस्सलाम वालेकुम।